दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगाएं कुछ काम में लगाएं आगे चलें कुछ और बीमारियों की बात करूं अभी हाई बीटी तो हो गया इतनी दवाएं लेकिन बस मेरा निवेदन है कि जितनी मेने दवाएं बताई हैं विसे कोई एक ही लेनी है आपको आप दायची नी चाहो तो दायची नी ले लो आप मेंतिक लुकाः लौकी का रस जाओ लॉकी का लख लेव मेरी पत्रचाहू तो मेरी आपकात एक ही लेना और प्रण आयापके साथ तो विह कूल जल्दी ठीक हो जाए कि आगे चले लो लो बीपी के लší हलो करती में तो कोई दवा नहीं देखू आप आयुल वेद में बहुत दबाएं हैं भरपूर दबाएं हैं लोगी सबसे अच्छी दबा है गोड़ यह जो गोड़ है ना यह पानी में गोड़ी के नमक मिलाके नीबू का रस डाली के पिए एक किलास पानी 15-20 ग्राम या 25 ग्राम का गोड़ मिला और उसमें डालो नमक और दालो नीबू का रस और दिन में दो तीन बार पीलो लोगीपी सबसे जन्दी ठीक हो गाई से और यह अच्छी दवाहें लोगीपी कि बहुत बढ़िया अगर आपके पास थोड़े से पैसे हैं तो रोज अनार का रस पिए नमक डाली के बहुत जल्दी लोगीपी ठीक करत अननास का रस पी सकते हैं नमक डाल के यह भी लोगीपी कि करता है और एक बढ़िया दवा बताता हूं लोगीपी कि मिश्री और मखन मिलाके खाओ यह लोगीपी कि सबसे अच्छी दवाहें मखन मिश्री मखन वो जो घर में आप निकाते हैं बजारवाला ने दही बना के ऊस मेंसे मखन जो निकलता है वो मखन ताजा और मिश्री मिलाके खाओ. श्री क्रश्न वगवान की डाईट है इनकी मखन मिश्री का रोच कहा दे और इसी की ताकت से कंस को मारा लो जरासन सुंद को मारा इसी की ताकत से मतलब मैं आपको बड़ी गहरी बात के नहीं मखन ख क्षाथे तो आप बिकषिए आप कहिंगे कि दॉक्टर को मना करता है । हाँ डॉक्तर मना करता है, क्योंकि दौक्टर करके पढ़ाया गया है वह मखन के बारे में नहीं पढ़ाया थाgreg अ में चाहिए नितना में इ सिर्फ भारत में होताई और भी है्व लेवस तो आप जानते हैं यूरोपियन अमेरिकन और वहां मखन कौन सा है पाश्चुराइज वह खतर ना वह जल्दी डाइजेस्ट नहीं होता है लेकिन हम जो दही में वह चलाते न क्या कहते हैं उसको मथानी गई दही में मथानी चलाते जो मखन निकलता यह सबसे जल्दी की डाइजेस्ट होने वाला फैट है इसके जल्दी कोई चीज नहीं है जब हो दिया और मखन के साथ अगर मिश्री मिक्स हो गई तो यह एक बूसरे के ऐसे जबर्जस्त दोस्त है कि इनका कहना है मेरा तो आप सभी को निवेदन है कि आपके घर के छोटे बच्चों को यह मखन मिश्री और थोड़ा सा काली मिर्च काली मिर्च है थोड़ी काली मिर्च डाल दो मखन मिश्री मिक्स करके रोज नाश्ते में दे दो बच्चों को जरूर देना नेरी टीमिचे नहीं बनते उटे वह कर्ण के बनानी का प्रोसिस बिलकुल अलंग है मिश्री जब आप खरीदा ना बजार से तो मैं बताता वो एक गोल बॉल जैसी आती है जिसमें धागा लगा रहता है वो खरीबना आजकल मिश्री ऐसी भी आने लगी है जो चीनी जैसी क्यूबिक फॉर्म में वो मतले ना वो चीनी से ही बन रही जो असी मिश्री है वो बॉल की तरह से होती है गोल गोट होती है उसमें धागा लग रहता है वो खांट से बनती है खांट जो है ना चीनी से बिल्कुल अलग तो आप वह वाली मिश्री खाओ मक्षन मिला बहुत बढ़िया और मिश्री ना मिले तो गुड़ तो है गुड़ और मक्षन खाओ लो बीपी में इतने अच्छे रिजल्ट है इसके जो किसी मेडिसिन के नहीं मक्षन गुड़ या मक्षन मिश्री और एक बढ़िया दवाबत आता हूं लो बीपी की दूद में घी में लाके पिला एक गिलास दूद एक चमच घी और घी ये गायवाला ना मिले तो बहस्वाला भी चलेगा लेकिन अच्छा गायवाला और गाय वही जो देशी एक चमच घी एक जिलास दूद रोज रात को पी के सो जाओ लो बीपी बहुत अच्छे सखीप होगा और एक बढ़िया दवाह है लो बीपी की वह तो सबसे अच्छी दवाह है सबस नमकन खा सकते हैं जम श्रीरीज सकते हैं ना गल्लें तरफ ना अनार करस तो उनको बता दो कि पानी औरन इतना तो पीए सकते और गुड़ डालबें तो और भी अच्छा नहीं डालें तो नमक पानी पीते रहा है दिन में 2-3 बात मैंने देखा है भारत में मेरा मुभव है कि ज़्यादा गरीभ लोगों को लू बी-पी की ही शिकायत है क्यों खाने पीने को अच्छे से नहीं मिल रहा है बर्पूर नहीं मिल रहा तो जिनको खून कम ऊगा उनको बीपी कम हो नहीं बने तो उनको इतना हम बता सकते हैं इतना मत भोरी के पानी में पीते रहें, बहुत अच्छा है.